Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस न्यू लेक्चर में एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है Liver Cirrhosis. दोस्तों ये जो Liver Cirrhosis है ये एक फाइव स्टार टॉपिक है। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो आपके सेमेस्टर वाइज एग्जाम होते हैं, उसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। समझेंगे कि Liver Cirrhosis kya hota hai, Liver Cirrhosis कितने Types का होता है, Liver Cirrhosis की क्या एटियोलॉजी होते हैं, क्या क्या Causes होते हैं और Liver Cirrhosis की क्या पैथोफिजियोलॉजी होती है, क्या क्या इसमें सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोज किया जाता है, क्या इसमें ट्रीटमेंट क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड करते हैं, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, ए टू जेड सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल तरीके से डिस्कस करेंगे। ओके, सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम ये समझते हैं कि एग्जैक्टली Liver Cirrhosis kya hota hai. दोस्तों यहाँ पर हम Liver Cirrhosis की बात करें तो ये एक ऐसी प्रॉब्लम है, अगर किसी पेशेंट को Liver Cirrhosis हो जाता है तो उसको क्योर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ये बहुत ही डेंजरस बीमारी है। चलिए समझते हैं कि एग्जैक्टली Liver Cirrhosis के कंडीशन में होता क्या है। जो Liver Cirrhosis है ये एक क्रोनिक लीवर डिजीज़ है। जो लीवर जो ये यहाँ पर Liver Cirrhosis है ये एक क्रोनिक लीवर डिजीज़ है, मतलब ये एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी डिजीज़ लीवर की है जो लंबे समय तक रहती है, ठीक है, लंबे समय तक रहती है। तो जो Liver Cirrhosis है ये एक क्रोनिक लीवर डिजीज़ है। इसमें होता क्या है, characterized by replacement of liver tissue by fibrosis scar tissue leading to progressive loss of liver function. दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि Liver Cirrhosis के कंडीशन में क्या होता है, Liver Cirrhosis के कंडीशन में होता है रिप्लेसमेंट, जो लीवर टिश्यूज होते हैं उनका रिप्लेसमेंट हो जाता है। किसके द्वारा रिप्लेसमेंट हो जाता है, फाइब्रस टिश्यूज के द्वारा या फिर स्कार टिश्यूज के द्वारा। जो स्कार टिश्यू होते हैं या फिर जो फाइब्रस टिश्यूज होते हैं उसके द्वारा लीवर टिश्यूज का रिप्लेसमेंट हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर रिप्लेसमेंट होता क्यों है, जैसे कि यहाँ पर हम समझते हैं कि मान लीजिए कोई लीवर में कोई प्रॉब्लम हो गई, मान लीजिए लीवर के अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया, या फिर कोई ऐसा पर्सन है जो लॉन्ग टाइम से ज़्यादा अमाउंट में अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो लीवर की नॉर्मल सेल्स होती हैं वो डेड हो जाती हैं, ठीक है। जब किसी कारणवश लीवर की नॉर्मल सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, डेड हो जाती हैं, तो उन उन सेल्स की जगह पर क्या होता है, फाइब्रस टिश्यूज़ का फॉर्मेशन होने लगता है, ठीक है, स्कार टिश्यूज़ का फॉर्मेशन होने लगता है, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या होता है, जो लीवर के टिश्यूज होते हैं उनका रिप्लेसमेंट होता है किसके द्वारा, फाइब्रस और स्कार टिश्यूज के द्वारा। उसके बाद क्या होता है यहाँ पर, leading to progressive loss of liver function. दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, जब जब नॉर्मल सेल्स की जो लीवर की जो नॉर्मल सेल्स होती हैं वो जब डिस्ट्रॉय हो जाती हैं तब उसके बाद क्या होता है, ये फाइब्रस टिश्यूज़ यहाँ पर जनरेट होते हैं, फाइब्रस टिश्यूज़ का फॉर्मेशन हो जाता है। और ये जो फाइब्रस टिश्यूज़ होते हैं ये एक टाइप के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं जो कि नॉन फंक्शनिंग होते हैं। जब ये non functioning connective tissue develop हो जाते हैं लीवर के अंदर तब क्या होता है, प्रोग्रेसिवली यानी धीरे धीरे लीवर का फंक्शन लॉस होने लगता है। ठीक है, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Liver Cirrhosis. जैसा कि यहाँ लोग यहाँ पर आप इमेज के माध्यम से भी समझ सकते हैं, ये हमारा हेल्दी लीवर है। ठीक है, इस हेल्दी लीवर की जब सेल्स डिस्ट्रॉय होने लगती हैं तब उन सेल्स की जगह पर क्या होता है, फाइब्रस टिश्यूज़ का फॉर्मेशन होने लगता है। जो फाइब्रस टिश्यूज़ होते हैं ये नॉन फंक्शनिंग होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, लीवर का फंक्शन लॉस होने लगता है। इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं liver cirrhosis. Okay, I hope आप समझ गए होंगे कि Liver Cirrhosis kya hota hai. नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं Types of Liver Cirrhosis. ठीक है, यहाँ पर अब्सेस है, इसको आप कर, सही कर लेना, यहाँ पर सिरोसिस रहेगा। तो हम बात करते हैं कि भाई Liver Cirrhosis कितने Types का होता है। दोस्तों यहाँ पर अगर हम Types की बात करें तो Liver Cirrhosis कई टाइप का होता है। सबसे यहाँ जो फर्स्ट यहाँ पर जो टाइप है वो है अल्कोहलिक Liver Cirrhosis. दोस्तों ये जो अल्कोहलिक Liver Cirrhosis है ये एक मोस्ट कॉमन टाइप का Liver Cirrhosis होता है। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर नाम से ही इंडिकेट हो रहा है, ये जो अल्कोहलिक Liver Cirrhosis होता है ये किसके द्वारा कॉज होता है, क्रोनिक अल्कोहल एब्यूज। अगर कोई ऐसा पर्सन है जो क्रोनिक लंबे समय से अल्कोहल का एब्यूज़ कर रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में लंबे समय से अगर कोई पर्सन अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है तो उसकी वजह से जो सिरोसिस होता है उसको बोलते हैं अल्कोहलिक सिरोसिस या फिर alcoholic liver cirrhosis, right. Next यहाँ पर जो हमारा टाइप है वो है नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस सिरोसिस। दोस्तों ये भी एक टाइप का सिरोसिस होता है, नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस सिरोसिस। ये एक्चुअली जो सिरोसिस होता है ये ओबेसिटी के कारण देखने को मिलता है। अगर कोई ऐसा पर्सन है जो लॉन्ग टाइम से ओबेज है, ओबेसिटी है, ठीक है, या फिर उसको डायबिटीज़ है, ठीक है, या फिर कोई मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, तो इसकी वजह से भी यहाँ पर Liver Cirrhosis देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारा टाइप है वो है post hepatit post hepatitis cirrhosis. Post hepatitis cirrhosis की बात करें तो पोस्ट हेपेटाइटिस सिरोसिस जो होता है ये होता है क्रोनिक वायरल हेपेटाइटिस के कारण।
अगर लीवर के अंदर कोई क्रोनिक वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, अगर लीवर के अंदर कोई क्रोनिक वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे कि हेपेटाइटिस बी है, हेपेटाइटिस सी है, इस टाइप के अगर कोई क्रोनिक वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल हेपेटाइटिस हो जाता है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर लीवर सिरोसिस देखने को मिलता है, जिसको बोलते हैं पोस्ट हेपेटाइटिस सिरोसिस। नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारा टाइप है वो है बिलियरी सिरोसिस। दोस्तों बिलियरी सिरोसिस की बात करें तो जो बिलियरी सिरोसिस होता है ये भी हमारे एक टाइप का लीवर सिरोसिस होता है। बिलियरी सिरोसिस की बात करें तो ये एक्चुअली क्रोनिक बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन के कारण देखने को मिलता है। बिलियरी का मतलब यहाँ पर होता है बाइल डक्ट। जो बाइल डक्ट होती है वो अगर लंबे समय तक ब्लॉक रहती है, ठीक है, ऑब्स्ट्रक्शन उसमें रहता है, कोई बाइल डक्ट में अगर ऑब्स्ट्रक्शन रहता है क्रोनिक, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर लीवर सिरोसिस देखने को मिलता है, जिसको बोलते हैं बिलियरी सिरोसिस, ठीक है, या फिर बाइल डक्ट में इन्फेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारा लास्ट टाइप है वो है क्रिप्टोजेनिक सिरोसिस। दोस्तों जो क्रिप्टोजेनिक सिरोसिस होता है ये भी एक टाइप का सिरोसिस होता है जिसका जो कॉज है वो अननोन है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ Types हैं, कुछ Types के लीवर सिरोसिस होते हैं जो कि कॉमनली देखे जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इटियोलॉजी की कि भाई यहाँ पर जो लीवर सिरोसिस होता है उसके क्या क्या Causes हो सकते हैं। फिलहाल हमने Types के साथ साथ Causes की भी बात की है, लेकिन यहाँ पर कुछ और स्पेसिफिक कॉज हैं जिसकी वजह से लीवर सिरोसिस होता है। सबसे यहाँ पर जो फर्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है क्रोनिक अल्कोहल एब्यूज। दोस्तों ये जो लीवर सिरोसिस का सबसे मोस्ट कॉमन कॉज है alcoholic liver cirrhosis, alcoholic chronic alcohol abuse. अगर कोई पर्सन लंबे समय से अगर कोई पर्सन लंबे समय से लार्ज अमाउंट में अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है तो उसका लीवर डैमेज होने लगता है, लीवर उसका ख़राब होने लगता है, ठीक है। तो जो लीवर सिरोसिस का जो मोस्ट कॉमन कॉज है वो है chronic alcohol abuse, right. Next यहाँ पर जो हमारा कॉज है वो है क्रोनिक वायरल हेपेटाइटिस। मान लीजिए हेपेटाइटिस बी या फिर हेपेटाइटिस सी का इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर लीवर सिरोसिस देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर non alcoholic fatty liver disease. Non alcoholic fatty liver disease, मान लीजिए अगर कोई ओबेसिटी का पेशेंट है या फिर डायबिटीज़ का पेशेंट है, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर क्या होता है, लीवर सिरोसिस देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारा कॉज है वो है ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस। मान लीजिए जो लीवर है उसके अंदर कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ हो जाती है, ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस हो जाता है, तो उसकी वजह से भी लीवर सिरोसिस हो सकता है। ऑटो इम्यून का मतलब जो हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है वो हमारे बॉडी की ही हेल्दी सेल्स को किल करने लगता है, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो हमारा कॉज है वो है जेनेटिक डिसऑर्डर्स। दोस्तों कई सारे ऐसे जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं जिनकी वजह से भी यहाँ पर Liver Cirrhosis हो सकता है, ठीक है। जेनेटिक डिसऑर्डर्स की बात करें तो जैसे कि विल्सन्स डिजीज़ है। विल्सन्स डिजीज़ में क्या होता है कि जो हमारे बॉडी के ऑर्गन्स होते हैं उनमें कॉपर का डिपोजिशन होने लगता है, ठीक है। किसका डिपोजिशन होने लगता है? कॉपर का डिपोजिशन होने लगता है, जिसको बोलते हैं विल्सन्स डिजीज़। नेक्स्ट यहाँ पर जो जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकता है वो है हीमोक्रोमेटोसिस। दोस्तों हीमोक्रोमेटोसिस में क्या होता है कि हमारे जो ब्लड होता है, हमारे बॉडी में जो ब्लड होता है उसमें आयरन का लेवल बढ़ने लगता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं हीमोक्रोमेटोसिस। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, chronic biliary obstruction. Chronic biliary obstruction की अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि जो बाइल डक्ट होती है उसमें अगर ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है या फिर वो बाइल डक्ट में कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उसकी वजह से भी यहाँ पर Liver Cirrhosis देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर मेडिकेशंस एंड टॉक्सिन्स, कई सारी ऐसी मेडिकेशंस होती हैं, कई सारे ऐसे टॉक्सिन्स होते हैं जो कि Liver Cirrhosis को कॉज करते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे Causes जिनकी वजह से क्या होता है, Liver Cirrhosis देखने को मिलता है। अच्छा, अब हम बात यहाँ पर करते हैं दोस्तों पैथोफिजियोलॉजी की कि भाई यहाँ पर जो Liver Cirrhosis है कैसे कैसे डेवलप होता है, क्या इसकी पैथोफिजियोलॉजी होती है। पैथोफिजियोलॉजी की यहाँ पर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, वो है क्रोनिक इंजरी। दोस्तों यहाँ पर ये जो पैथोफिजियोलॉजी है इसको आप फ्लो चार्ट में भी लिख सकते हैं, फिलहाल हमने इसको पॉइंट वाइज लिखा हुआ है, आप एरो लगा के आप इसको फ्लो चार्ट में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, लीवर के अंदर होती है क्रोनिक इंजरी। लंबे समय से अगर बार बार इंजरी हो रही है, ठीक है, लीवर के टिश्यूज डैमेज हो रहे हैं, लीवर डैमेज हो रहा है, लीवर के अंदर इन्फेक्शन हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से होता है फाइब्रोसिस फॉर्मेशन। यानी कि जब लीवर डैमेज होता है, लीवर में इन्फ्लामेशन होता है, तो लीवर की सेल्स डैमेज होने लगती हैं और वहाँ पर फाइब्रोसिस शुरू हो जाती है, यानी कि जो फाइब्रस टिश्यूज़ हैं उनका डेवलपमेंट होने लगता है, फाइब्रस टिश्यू वहाँ पर बनने लगते हैं, ठीक है। जो फाइब्रस टिश्यू होता है उसमें एक्चुअली कोलेजन होता है और एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स होता है, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, फाइब्रोसिस होने लगा, फाइब्रस टिश्यूज बनने लगे, स्कारिंग होने लगी लीवर के अंदर। तो उसके बाद क्या होता है, नोड्यूल फॉर्मेशन। जो लीवर होता है उसके अंदर नोड्यूल्स का फॉर्मेशन हो जाता है। नोड्यूल्स का मतलब एक टाइप के टिश्यूज की ग्रोथ होने लगती है, एक टाइप के लंप बनने लगते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर क्या होता है, जब नोड्यूल का फॉर्मेशन होता है तो उसके बाद क्या होता है, जो वास्कुलर चेंजेस होने लगता है, जो लीवर के अंदर ब्लड फ्लो है वो अल्टर हो जाता है, ब्लड फ्लो गड़बड़ हो जाता है। अब भाई जब ब्लड फ्लो अल्टर होता है तो उसकी वजह से लीवर डिसफंक्शन हो जाता है, लीवर का फंक्शन गड़बड़ हो जाता है, लीवर काम करना बंद कर देता है। जैसे कि लीवर का क्या काम होता है, लीवर का काम होता है डिटॉक्सिफिकेशन, ब्लड में से टॉक्सिन्स को रिमूव करना। तो ये जो डिटॉक्सिफिकेशन की प्रोसेस होती है ये इम्पेयर हो जाती है, ठीक है, मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस इम्पेयर हो जाती है, ठीक है, सिंथेसिस होता है हमारे लीवर के अंदर, कई सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स बनते हैं, वो सारे कुछ जो है प्रोसेस बंद हो जाती है, ठीक है। तो ये हमारी है पैथोफिजियोलॉजी Liver Cirrhosis की। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की। अब भाई पेशेंट में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। सिम्टम्स की यहाँ पर बात करें तो Liver Cirrhosis के अंदर कई सारे साइन और सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर अर्ली स्टेज की। अगर किसी पेशेंट को Liver Cirrhosis हुआ है तो अर्ली स्टेज यानी कि शुरुआती दौर में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। शुरुआती दौर की बात करें तो ये जो अर्ली स्टेज होती है Liver Cirrhosis की, ये असिम्टोमेटिक होती है, इसमें कोई भी सिम्टम्स देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ कॉमन सिम्टम्स देखने को मिल ही जाते हैं, जैसे कि फटीग, पेशेंट को थकान रहेगा, वेट लॉस पेशेंट में रहेगा, ठीक, एनोरेक्सिया, उसको भूख नहीं लगेगा। तो अर्ली स्टेज में पेशेंट में ये कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें अगर लेट स्टेज की, तो लेट स्टेज में भी जैसे जैसे कंडीशन सीवियर होती जाती है, Liver Cirrhosis की जो स्टेज है वो बढ़ती जाती है, तो सिम्टम्स भी दिखाई देने लगते हैं। जैसे कि पेशेंट में जॉइंटिस देखने को मिलता है। अब भाई यहाँ पर क्या होता है, जो लीवर हमारा होता है उसके अंदर बिलिरुबिन का मेटाबॉलिज्म होता है, और जब लीवर का फंक्शन गड़बड़ हो जाता है, लीवर काम करना बंद कर देता है, तब क्या होता है, जो बिलिरुबिन होता है उसका मेटाबॉलिज्म नहीं होता है और ब्लड के अंदर बिलिरुबिन का लेवल बढ़ने लगता है, जिसको बोलते हैं जॉन्डिस। नेक्स्ट यहाँ पर असाइटिस, पेशेंट में असाइटिस देखने को मिलता है। अब भाई असाइटिस क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर जो लीवर होता है उसमें कई सारी प्रोटीन्स का फॉर्मेशन होता है, जो कई सारी प्रोटीन्स बनती हैं, वो जो प्रोटीन्स होती हैं उन उन प्रोटीन्स का जब ब्लड के अंदर लेवल कम हो जाता है तो ऑस्मोटिक प्रेशर गड़बड़ हो जाता है। फॉर एग्जांपल एल्ब्यूमिन, जो एल्ब्यूमिन प्रोटीन होती है ये लीवर के अंदर बनती है, और जब लीवर के अंदर एल्ब्यूमिन बनना बंद हो जाता है तब क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर गड़बड़ हो जाता है और फ्लूइड का लीकेज होने लगता है, जिसको बोलते हैं असाइटिस, ठीक है। असाइटिस में क्या होता है, जो एब्डोमेन होता है, एब्डोमेन के अंदर फ्लूइड का एक्युमुलेशन हो जाता है।
ओके, नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में पेरीफेरल एडिमा देखने को मिलेगा। पेरीफेरल एडिमा का मतलब पेशेंट की जो एक्सट्रीमिटीज़ होंगी, जो हाथ पैर होंगे, उसमें सूजन देखने को मिलेगी, स्वेलिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या होगा, पेशेंट को हिपैटोमेगैली और स्प्लीनोमेगैली देखने को मिलेगा। हिपैटोमेगैली का मतलब जो लीवर का साइज है वो इनलार्ज हो जाएगा, लीवर का साइज बढ़ जाएगा क्योंकि लीवर के अंदर फाइब्रोसिस हो रही है, ठीक है। स्प्लीनोमेगैली का मतलब जो स्प्लीन का साइज है वो भी बढ़ने लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर गायनकोमेस्टिया। दोस्तों गायनकोमेस्टिया में क्या होता है, जो मेल्स के ब्रेस्ट होते हैं उनका साइज बढ़ने लगता है, ठीक है। मेल के ब्रेस्ट का जो मसल मास होता है वो बढ़ने लगता है, साइज इंक्रीज होने लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर प्लामर पामर एरिथमा, जो पाम होते हैं पेशेंट के उसमें क्या होगा, रेड कलर के स्पॉट देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर स्पाइडर एंजियोग्रा एंजियोमास देखने को मिलेगा। स्पाइडर एंजियोमास का मतलब जो पेशेंट के जो बॉडी की स्किन है उस पर रेड स्पॉट देखने को मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर पेशेंट में हिपैटिक इंसेफेलोपैथी देखने को मिलेगा। दोस्तों हिपैटिक इंसेफेलोपैथी क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि जो लीवर है वो ख़राब हो चुका है। लीवर जब ख़राब होता है तो ब्लड के अंदर बहुत सारे टॉक्सिन्स इकट्ठा होने लगते हैं और ये जो ब्लड के अंदर जब टॉक्सिन्स इकट्ठा होते हैं तो ये ब्रेन के अंदर जाते हैं और ब्रेन का फंक्शन गड़बड़ होने लगता है, ठीक है। ब्रेन का फंक्शन लॉस होने लगता है, जिसको बोलते हैं इंसेफेलोपैथी, ठीक है। तो हिपैटिक इंसेफेलोपैथी क्या है भाई, लीवर की वजह से ब्रेन का फंक्शन गड़बड़ हो रहा है, इसीलिए इसको हिपैटिक इंसेफेलोपैथी बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कोगुलोपैथी, जो Liver Cirrhosis के पेशेंट होते हैं उसमें कोगुलोपैथी देखने को मिलेगा। कोगुलोपैथी का मतलब जो ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम है बॉडी का वो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। अगर कि पेशेंट को कहीं पर चोट लग जाती है तो ब्लीडिंग नहीं बंद होगी, क्योंकि लीवर के अंदर कई सारे क्लॉटिंग फैक्टर्स का फॉर्मेशन होता है, तो ये क्लॉटिंग फैक्टर्स का जब फॉर्मेशन नहीं होगा तो जो ब्लड क्लॉटिंग की प्रोसेस है वो नहीं होगी, ठीक है। तो पेशेंट में ब्लड कोगुलोपैथी देखने को मिलेगा। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कि एक Liver Cirrhosis के पेशेंट में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की। अब भाई आप पेशेंट को आप कैसे डायग्नोस करोगे, अगर किसी पेशेंट को Liver Cirrhosis हुआ है तो आप कैसे डायग्नोस करेंगे। डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर लेबोरेटरी टेस्ट करवाते हैं। लेबोरेटरी टेस्ट में सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लीवर फंक्शन टेस्ट करवाते हैं। लीवर फंक्शन टेस्ट के अंदर क्या क्या हम देखेंगे, एएलटी देखेंगे, एएसटी देखेंगे, एएलपी, जीजीटी और बिलिरुबिन, इन सब का लेवल को चेक करते हैं, ठीक है, कि भाई जो लीवर है वो प्रॉपर फंक्शन कर रहा है कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन का लेवल को चेक करते हैं, क्योंकि एल्ब्यूमिन का फॉर्मेशन कहाँ होता है, लीवर के अंदर होता है, तो एल्ब्यूमिन के लेवल को चेक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोथ्रोम्बिन टाइम, प्रोथ्रोम्बिन टाइम का मतलब जो ब्लीडिंग टाइम है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम इंक्रीज देखने को मिलेगा जो Liver Cirrhosis के पेशेंट होते हैं, क्योंकि क्लॉटिंग फैक्टर्स का फॉर्मेशन नहीं होता है तो जो, जो क्लॉटिंग टाइम है वो बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या होता है, पेशेंट में आपको ब्लड कंप्लीट ब्लड काउंट करवाना है। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ हम इमेजिंग स्टडी करवाते हैं, जैसे कि अल्ट्रासाउंड है। जो Liver Cirrhosis के पेशेंट होते हैं उनमें हम लोग अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, ये देखते हैं कि भाई लीवर का स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें कोई फाइब्रोसिस किसी भी टाइप का कोई डैमेज तो नहीं हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर सीटी स्कैन और डिटेल्ड में स्टडी करने के लिए हम लोग सीटी स्कैन और एमआरआई जैसी इमेजिंग स्टडी कराते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इलास्टोग्राफी। दोस्तों इलास्टोग्राफी एक टाइप का टेस्ट होता है जिसमें ऑर्गन की जो स्टिफनेस है, जो इलास्टिसिटी है, उसको चेक करते हैं, ठीक है। जो Liver Cirrhosis के पेशेंट होते हैं उसमें क्या देखने को मिलेगा, जो स्टिफनेस है लीवर की लॉस हो जाती है, जिससे ये पता चलता है कि लीवर में कोई प्रॉब्लम है। नेक्स्ट यहाँ पर लीवर बायोप्सी। दोस्तों लीवर बायोप्सी जो है, लीवर बायोप्सी जब हम करवाते हैं तो इससे कंफर्म हो जाता है Liver Cirrhosis, क्योंकि लीवर बायोप्सी में क्या होता है, हम कुछ सेल्स और टिश्यूज़ का सैंपल लेते हैं, उसमें चेक करते हैं कि जो सेल्स और टिश्यूज़ हैं वो किस टाइप के हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर इंडोस्कोपी। इंडोस्कोपी से दोस्तों इंडोस्कोप का इंडोस्कोप की मदद से जो इसोफेजियल वेरिसीज हैं उसको हम लोग यहाँ पर डिटेक्ट करते हैं। तो ये हम कुछ डायग्नोस्टिक टेस्ट करवाते हैं एक Liver Cirrhosis के पेशेंट को Liver Cirrhosis को डायग्नोज करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं भाई मैनेजमेंट की। अब किसी पेशेंट को Liver Cirrhosis हो गया है तो उसको हम कैसे मैनेज करेंगे, क्या मैनेजमेंट, क्या ट्रीटमेंट देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पेशेंट की लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करते हैं। लाइफ स्टाइल में क्या मॉडिफिकेशन करते हैं, सबसे जो मोस्ट जो इम्पोर्टेंट यहाँ पर है वो है एब्सटिनेंस फ्रॉम एल्कोहल। एल्कोहल से उसकी जो लत लगी है, जो आदत लगी है, उसको छुड़वाना है, ठीक है। एल्कोहल को अवॉइड करना है क्योंकि एल्कोहल जो है वो लीवर को डिस्ट्रॉय करता है। नेक्स्ट यहाँ पर वेट लॉस, पेशेंट का अगर बहुत ज़्यादा वेट है, पेशेंट ओबेज है तो वेट लॉस करना है, ठीक है। डायबिटीज़ का है तो डायबिटीज़ कंट्रोल करना है, पेशेंट को न्यूट्रिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट यहाँ पर मेडिकेशंस की हम बात करें तो कई सारी मेडिकेशंस भी प्रोवाइड की जाती हैं अकॉर्डिंग टू कॉज, जिस जो कॉज होता है उसके अकॉर्डिंग मेडिकेशन दी जाती हैं, जैसे कि एंटीवायरल थेरेपी। अगर मान लीजिए हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस की वजह से अगर Liver Cirrhosis हो रहा है तो हम पेशेंट को एंटीवायरल मेडिकेशन देंगे, ठीक है, एंटीवायरल मेडिकेशन देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर डाययूरेटिक्स। दोस्तों असाइटिस को रिड्यूस करने के लिए जो एब्डोमेन में फ्लूइड का एक्युमुलेशन हो रहा है उस फ्लूइड को रिड्यूस करने के लिए, फ्लूइड को कम करने के लिए हम यहाँ पर डाययूरेटिक्स देते हैं। जो डाययूरेटिक्स होते हैं ये बॉडी से फ्लूइड ज़्यादा अमाउंट में निकालते हैं यूरिन के थ्रू, जिससे क्या होता है एब्डोमेन में फ्लूइड कम होने लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर बीटा ब्लॉकर्स। दोस्तों वेरिसील ब्लीडिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम लोग यहाँ पर बीटा ब्लॉकर देते हैं, ठीक है।
बीटा ब्लॉकर देते हैं, जिससे क्या होता है ब्लीडिंग प्रिवेंट हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर lactulose, lactulose for hepatitis encephalopathy. अगर पेशेंट को हेपेटिक इंसेफेलोपैथी हो गया है तो उस कंडीशन में यहाँ पर लैक्टुलोज देते हैं। लैक्टुलोज क्या करता है कि भाई जो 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 अमोनिया होता है इंटेस्टाइन के अंदर, वो अमोनिया गैस का फॉर्मेशन उसको रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन मैनेजमेंट है। इसके साथ साथ यहाँ पर Liver Cirrhosis में कुछ प्रोसीजर्स भी परफॉर्म किए जाते हैं, जैसे कि paracentesis for large volume ascites. अगर अगर पेशेंट को असाइटिस हुआ है, बहुत लार्ज अमाउंट में एब्डोमेन के अंदर फ्लूइड का एक्युमुलेशन हुआ है, तो उसको हम लोग क्या कराते हैं, पैरासेंटेसिस कराते हैं। पैरासेंटेसिस में क्या होता है, एब्डोमेन में एक निडल के थ्रू या फिर कोई कैथेटर के थ्रू इंसर्ट करके हम फ्लूइड को रिमूव करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर endoscopic variceal ligation, variceal ligation करते हैं, यानी कि जो जो लीवर को जो ब्लड सप्लाई ब्लड वेसल्स करती हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, लाइगेट कर देते हैं, जिससे ब्लीडिंग प्रिवेंट हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर ट्रांसजुगुलर इंट्राहिपैटिक पोर्टोसिस्टेमिक शंट। दोस्तों ये भी एक टाइप का प्रोसीजर होता है जिसमें क्या करते हैं, जो जो यहाँ पर आपका पोर्टल वेन होती है, ठीक है, जो पोर्टल वेन होती है उसमें एक शंटिंग करते हैं, ठीक है, हिपैटिक और पोर्टल वेन के बीच में एक शंटिंग कर देते हैं, जिससे क्या होता है, ब्लीडिंग प्रिवेंट हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों लास्ट जो ऑप्शन होता है Liver Cirrhosis का, वो होता है लीवर ट्रांसप्लांटेशन। जो जब एंड स्टेज आ जाती है, लीवर बिल्कुल पूरी तरह डैमेज हो जाता है, कोई ऑप्शन नहीं रहता है, तो उस कंडीशन में लीवर का ट्रांसप्लांटेशन कर देते हैं। दोस्तों जो लीवर ट्रांसप्लांटेशन होता है ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो Liver Cirrhosis में कई सारे कॉम्प्लिकेशंस भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि पोर्टल हाइपरटेंशन। दोस्तों जो यहाँ पर जो हमारा लीवर होता है ये हमारे बॉडी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, ठीक है, तो इसकी वजह ये अगर लीवर में कोई प्रॉब्लम आती है तो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलते हैं। सबसे पहले पोर्टल हाइपरटेंशन देखने को मिलता है। पोर्टल हाइपरटेंशन का मतलब जो पोर्टल वेन होती है वहाँ पर ब्लड का प्रेशर बढ़ जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में oesophageal and gastric varices bleeding देखने को मिलेगी, ठीक है। जो गैस्ट्रिक जो जो यहाँ पर क्या होता है, जो वेन्स होती हैं इसोफेजियल और गैस्ट्रिक, जो कि लीवर को ब्लड सप्लाई करती हैं, वहाँ से ब्लीडिंग होने लगती है। नेक्स्ट यहाँ पर हिपैटिक इंसेफेलोपैथी, जैसा कि हमने आपको बताया था कि हिपैटिक इंसेफेलोपैथी क्या होता है, ब्लड के अंदर टॉक्सिन्स का जब लेवल बढ़ जाता है तो ये टॉक्सिन जाकर ब्रेन के अंदर डिसफंक्शन, ब्रेन के फंक्शन को लॉस कर देते हैं, जिसको बोलते हैं हेपेटिक इंसेफेलोपैथी। नेक्स्ट यहाँ पर असाइटिस पेशेंट में देखने को मिलेगा और स्पॉन्टेनियस बैक्टीरियल पेरिटोनाइटिस हो सकता है। इसके साथ साथ हेपेट हिपैटोरिनल सिंड्रोम, जो लीवर होता है लीवर, लीवर के साथ साथ किडनी में भी प्रॉब्लम आने लगते हैं, किडनी भी फेल होने लगती है। नेक्स्ट यहाँ पर हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा, जो लीवर होता है उसके अंदर एक कार्सिनोमा बनने लगता है, ठीक है, एक कैंसर टाइप की ग्रोथ होने लगती है, ठीक है, कैंसरस टाइप की एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है। तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं जो कि आपको Liver Cirrhosis के कंडीशन में देखने को मिलेंगे। ओके, आई होप आप लोग सारी चीज़ें अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारे GS Medical Academy एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा। Okay, so thank you so much for the watching.